हेलो एवरीवन, आज हम बनाने जा रहे हैं चावलकीखीर। तो खीर बनाने का सबसे आसान तरीका मैं आपको बताने जा रही हूँ और इसके साथ मैं आपको ट्रिक्स बताऊँगी कि खीर को कैसे गाढ़ा बनाया जाए, बिल्कुल गाढ़ी गाढ़ी खीर कैसे बने। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है ये छोटा कटोरी से चावल और यहाँ पर हाफ़ के जी से भी ज़्यादा है ये मिल्क, हाफ़ के जी से थोड़ा और ज़्यादा ले लीजिएगा या हाफ़ के जी भी चलेगा। तो चावल चावल कम रहता है, उस हिसाब से हमें मिल्क को वेरी करना पड़ता है। तो मैंने हाफ़ के जी से ज़्यादा लिया है मिल्क और ये कटोरी से चावल लिया है। कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, काजू, किशमिश, बादाम, एक elaichi ली है, दो लौंग लिए हैं, लौंग जिससे सर्दी ना हो। थोड़ा सा मैंने शुगर लिया है और ये मेरे पास ड्राई फ्रूट्स का थोड़ा सा पाउडर है, इसमें मैंने बादाम, काजू और छुहारे का ये ये ड्राई फ्रूट्स का जो है मिक्सचर है। और हमने लिया है चावल, तो चावल ये होल है। तो सबसे पहले जो मेरा पहला प्रोसेस है, चावल को हम ग्राइंड करेंगे। तो ग्राइंड कैसे करना है मैं आपको बता देती हूँ। एक मिक्सर जार में आप ये डालिए और हल्का सा एक बार चलाइए और ये टूट जाएगा, और दो बार चलाना है और इसके बाद इसको बंद करना है। मैं आपको दिखाती हूँ कितना ग्राइंड करना है। और देखिए चावल को लगभग दो बार बंद चालू बंद चालू करके मिक्सचर को आपको ऐसे घुमा लेना है, तो ये हल्का हल्का टूट जाएगा, बस इतना ही इसको घुमाना है। और अब एक बार इसको हम पानी में इसको गला देते हैं और इससे इसका जितना भी डर्ट है वो मतलब जो इसमें ऊपर जो गंदगी रहती है, जैसे चावल की पॉलिश या कुछ भी गंदा पानी रहेगा वो निकल जाएगा। तो मैं इसको गलाने के लिए रख रही हूँ। चावल को हमने धो लिया है और अब हम सबसे पहले एक pan लेंगे। pan में डालेंगे हम थोड़ा सा पानी, क्योंकि हमें इसमें डालना है मिल्क। और जब भी आप मिल्क को उबालने के लिए रखें तो सबसे पहले कढ़ाई में थोड़ा सा पानी डाल दीजिए। और मैं अब डाल रही हूँ इसमें मिल्क। ये आ, मिल्क जो है ये ऑलरेडी गर्म किया हुआ है, मगर फिर भी आप कढ़ाई में अगर पानी डाल देंगे तो बिल्कुल भी नीचे से नहीं लगता है, इसलिए अब इसको थोड़ा उबलने देंगे, लगभग पाँच मिनट के लिए इसको उबलने देंगे, जिससे इसमें जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर है वो उड़ जाए। और देखिए मिल्क अच्छे से उबल गया है हमारा। और आपको इसके किनारे जो है वो छुड़ाते रहना है, मतलब किनारों पे जो मिल्क इकट्ठा होता है उसको थोड़ा हटाते जाना है। और अब इसमें डालना है मेरे को थोड़ा सा एक जो मैंने elaichi है उसको मैंने दरदरा कूट लिया था वो डाल दिया। और अब इसके बाद डालना है हमें इसमें चावल। ये जो चावल हमने धो करके रखे हैं ये चावल मैं इसमें डाल दूँगी, क्योंकि चावल को अच्छे से कुक होना है मिल्क के अंदर। और खीर का जो मेन काम होता है कि खीर जितनी अच्छी उबलती है खीर उतनी ही गाढ़ी बनती है। तो हम इसको अब बिल्कुल मीडियम से स्लो फ्लेम में कर देंगे और इसको धीरे धीरे उबलने देंगे, जिससे इसमें चावल अच्छी तरह से कुक हो जाए। जैसे जैसे चावल कुक होने लगेगा खीर हमारी धीरे धीरे गाढ़ी होने लगेगी। इसी स्टेज पे मैं इसमें डालूंगी ड्राई फ्रूट्स। तो मैंने डाल मैं इसमें डाल रही हूँ बादाम फूट करके, और आप काट करके भी डाल सकते हैं, मैंने काट लिए थे पहले से। और kismis, काजू और जो है ये पाउडर जो है ये हम थोड़ी देर से डालेंगे। शुगर के साथ साथ हम डालेंगे ये जो हमारा ड्राई फ्रूट्स का पाउडर है। और ये बिल्कुल optional है, अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको अवॉइड भी कर सकते हैं, पर इससे खीर थोड़ी और टेस्टी बनती है, इसलिए मैं अक्सर ये डालती हूँ। तो अब बस इसको उबलने देंगे जब तक चावल हमारे कुक हो रहे हैं। और इसी स्टेज में हम इसमें डाल रहे हैं दो लौंग। लौंग से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है खीर का, इसलिए आप इसको बस उबलने देंगे। और जैसे ही ये चावल कुक होता है मैं आपको दिखाती हूँ।
और देखिए खीर थोड़ी देर पकने के बाद गाढ़ी होती जा रही है और अभी भी इसमें थोड़ा सा बाकी है चावल को पकना। इस स्टेज पे हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा ये जो ड्राई फ्रूट्स का पाउडर है, ये दो चम्मच भर के डाल रही हूँ मैं। और इसके साथ हम डालेंगे इसमें शक्कर, लगभग ये चार चम्मच शक्कर है। आप शक्कर अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप मीठा खाते हैं तो आप ज़्यादा शक्कर भी डाल सकते हैं। और अगर आप ये जो मैंने चार चम्मच शक्कर डाली है, इससे नॉर्मल मीठा होता है, ज़्यादा मीठा नहीं होता ये। तो बस इसको और थोड़ी सी गाढ़ी होने देंगे, कुक होने देंगे। बस अब लगभग चार से पाँच मिनट में खीर हमारी बिल्कुल चावल हमारा अच्छे से इसमें कुक हो जाएगा और फिर खीर और गाढ़ी हो जाएगी। फिर मैं आपको एक बार फिर से दिखाती हूँ। और देखिए जितने अच्छे से हमारे चावल कुक हो गए हैं अब और खीर एकदम गाढ़ी हो गई है। अब बस हम गैस को करेंगे ऑफ़ और इसको अच्छी तरह से ठंडा करेंगे। ठंडा करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ ये खीर कितनी अच्छी गाढ़ी बनी है। और यही इसकी ट्रिक है कि आप इसको बहुत अच्छे से आराम से पकाइए, धीरे धीरे पकाइए। और जितने आप जो चावल को हमने पीस करके डाला था मिक्सर में, अगर वो स्टेप आप करते हैं तो खीर आपकी कभी भी पतली नहीं बनेगी, हमेशा गाढ़ी बनेगी। तो देखिए आधा किलो दूध से बन के कितनी अच्छी खीर बनी है, लगभग चार से पाँच लोगों के लिए सफिशिएंट है ये। और इसको ठंडा करके मैं दिखाती हूँ ये कितनी गाढ़ी बनी है। वैसे तो दिख ही रही है, पर ठंडा होने के बाद ये और गाढ़ी हो जाएगी। और ठंडे होने के बाद देखिए खीर कितनी गाढ़ी बन गई है। तो यही रखते हैं खीर को ठंडे होने के लिए, उतनी अच्छी ये बनती है। तो ये खीर हमारी बिल्कुल बन करके रेडी हो गई है और मैं इसको अब सर्व कर रही हूँ। और अब मैं डालूँगी इसके ऊपर थोड़े से ड्राई फ्रूट्स। और ड्राई फ्रूट्स से हमने इसको अच्छे से डेकोरेट कर दिया है। और मैं अब डाल रही हूँ इसमें थोड़ी सी गुलाब की पंखुड़ियाँ। ये बिल्कुल optional है। आपके पास अगर ड्राई फ्रूट्स अवेलेबल नहीं हो तो आप वो भी स्किप कर सकते हैं। और ये ऐसे बनती है हमारी खीर गाढ़ी। और इस तरह से आप भी बनाइए और अपने एक्सपीरियंस शेयर करिए। Thank you for watching my channel Dishes with Damita's Kitchen. Thank you everyone.